प्यारे बच्चों, चलो सब मिलकर एक कहानी पढ़ते हैं। कहानी का शीर्षक है आलू की सड़क। शुरू करते हैं। एक भालू था। उसे नानी के घर दूर जाना था। रास्ते में खाने के लिए भालू ने बोरा भर आलू पीठ पर रख लिए, पर बोरे में तो छेद था। भालू आगे बढ़ता जाता, धप धप धप, बोरे से आलू टपकते जाते, टप टप टप। रास्ते में पीपल के पेड़ पर एक बंदर बैठा था। उसने भालू से पूछा, कहाँ जा रहे हो भैया? लेकिन उत्तर में बंदर ने बस धप टप धप टप धप टप ही सुना। उसने पेड़ से नीचे देखा, रास्ते में आलू पड़े हुए थे। यह देखकर बंदर मन ही मन बोला, भालू चाहे ना बताए, पर मैं पता लगा सकता हूँ। वह खुश होकर पेड़ से नीचे उतरा। धन्यवाद।